भागो मत, सामना करो। स्वामी विवेकानंद, जो कि स्वामी रामकृष्ण परमहंस के प्रिय शिष्य थे, उनके शरीर त्याग करने के पश्चात वे तीर्थ यात्रा पर निकले। उन्होंने भारत देश के कई तीर्थ स्थानों के दर्शन किए। अब की बार वे काशी के सबसे प्रसिद्ध विश्वनाथ मंदिर के दर्शन करके जैसे मंदिर से बाहर आकर सीढ़ियां उतर ही रहे थे कि उनके इर्द गिर्द कई बंदर चक्कर लगाने लगे। उनको देखकर स्वामी जी थोड़ा सा सतर्क होकर रुक गए और उनके जाने की प्रतीक्षा करने लगे। लेकिन कोई भी बंदर वहां से टस से मस नहीं हुआ। फिर जैसा ही स्वामी जी चलने लगे, सभी बंदर उनके पीछे पड़ गए। उन दिनों स्वामी जी सिर पर साफा बांधते थे और एक लंबा सा अंगरखा पहना करते थे। उनके हाथ में कुछ पुस्तकें भी थी। इसीलिए बंदरों को संदेह हुआ कि उनके पास जरूर खाने की चीजें हैं। स्वामी जी उन बंदरों को पीछे आते देख घबरा गए और दौड़ने लगे। बंदर भी उनका पीछा नहीं छोड़ रहे थे। उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि वे क्या करें। उनका शरीर कांप रहा था। आसपास के लोग ये सारा तमाशा देख रहे थे। कोई उनकी मदद करने आगे नहीं आ रहा था। तभी स्वामी जी को भीड़ में से एक आवाज सुनाई दी।
भागो मत, रुको और सामना करो।
जैसे ही ये शब्द उनके कानों पे पड़े, वे वही के वही निर्भीकता से खड़े हो गए। उनको देखते ही बंदर भी वहीं रुक गए और वो थोड़ी समय बाद स्वयं वहां से चले गए। तब स्वामी जी की समझ में आया कि ये बंदर भी हमारी समस्याओं की तरह है। अगर हम समस्याओं से डरकर भागेंगे तो समस्याएं भी हमारी तेजी से पीछा करेंगी। इसीलिए हमें इनसे दूर भागने की बजाय उनका साहस से डरकर सामना करना चाहिए। उस दिन से स्वामी जी के जीवन में नया मोड़ आ गया। उन्होंने भारतीय समाज में जहाँ भी बुराई देखी, उसका डरकर विरोध किया और उसे समाप्त करने में अपना पूरा योगदान दिया। इन सभी गुणों के कारण ही स्वामी विवेकानंद जी विश्व प्रसिद्ध संत और समाज सुधारक बने।